अपने अगले चेप्टर के साथ पस्तित हूँ, अब लोग अपने हिंदी ग्रामर की बुक खपेंड कर लिज़े, पेज नमबर 27, चेप्टर का नाम है कारक, कारक पढ़ेंगे अब हम, ये कारक जो चेप्टर है, ये चेप्टर बहुत ही इसको आपको क्लास 10 तक निशी दुरू से पढ़ना पढ़ेगा और इसके जानकारी आपको बहुत ही अच्छे ठंक से प्राप्त करना है, लेना है, तो कारक, कारक की परिभासा सबसे प्रतम हम लोग मालूम करते हैं कि कारक किसे कहते हैं, कारक से क्या समझते हैं, तो परिभा पढ़ते हैं संग्या या सर्वनाम, संग्या या सर्वनाम आप लोग जानते हैं, संग्या या सर्वनाम के जिस रूप से, संग्या सर्वनाम के जिस रूप से उसका क्रिया से संबंद प्रकट हो, संग्या या सर्वनाम से उसके जिस रूप से क्रिया के साथ संबंद वहां प्रकट होगा उसे कारक करते हैं जो संबंद प्रकट होगा और वहीं सब्द को कारक कहलाएगा तो आगे नीचे कई प्रकार के कारक होते हैं इस पस्ट हो जायेगा इसको याद कर लीजेगा ये परिभासा दर्शकों ने भारत और पाकिस्तान के मैच का अनन्द उठाया जोड़कर वाक्य को स्पस्ट और अर्थ पुड़ बना रहे हैं। आपके करता, संग्या और सवनाम के वीच में आकर के क्रिया से संबंदे स्थाफित कर दे रहे हैं। तो अर्थ इस्पस्ट हो जा रहा है। इन्हें कारक चिन्न कहते हैं। यानि इन्हें को ने के का इनके कारक चिन्न कहते हैं। इन चिन्नों के बिना वाक्य अर्थ हीन हो जाता है, अगर इस चिन्न को न लगाया जायत still तो जो वाक्य होगा वो अर्थ हीन उसका कोई अर्थ, यार निरअर्थर्थक हो जायेगा दूसरे सब्दों में कारक चिन वाक्य को आकर्षक इसपस्ट और सार्थक बनाते हैं कारक चिन प्रियोग होने से वाक्य आकर्षक हो जाता है वाक में आकर्षन भर जाता है और इसपस्ट हो जाता है और सार्थक हो जाता है निर्थक नहीं रहता है नीचे चलते हैं, अब देखते हैं कारक का ज्यान कराने वाले चिन्नों को बिभक्ति कहते हैं, कारक का जो चिन्न ज्यान कराते हैं वो बिभक्ति कहते हैं, अब इस पस्ट हो जाएगा कि बिभक्ति क्या है, कारक क्या है, कारक की भेद, काहिन सब कितने प्रकार की कारक होते है आप लोग देखते रहे हैं यह भूप में ध्यान इधम बिल्कुल मैंने कहा कि कारक आपको 10 तक बहुत ही इंपॉटन यह चेक्टर है कारक के भेद और विभक्ती चिन इस प्रकार है कारक के भेद और विभक्ती जैसा भी उपलिखा गए तो विभक्ती कहते हैं तो इस प्रकार हैं यहाँ पर देखते हैं कारक और विभक्ती का चिन करता कारक में ने आएगा कर्म कारक में को आएगा करण कारक में से आएगा या द्वारा आएगा संप्रदान कारक को आएगा या केली आएगा अपादान कारक से या अलग होने का अर्थिस पस्ट होगा वहाँ पर संबंध कारक का की के रा री रे ये संबंध इस्थापित करेगा वाकि में एक दूसरे की बीच में संबंध इस्थापित करेगा करता और करता इन दो करताओं के बीच में या सर्वनाम हो या संग्या हो उनकी बीच में संबंध इस्थापित करेगा अधिकरण में होगा या पर ये चिन्न होगा बिभक्ती का संबोधन हे ओ अरे ये संबोधन का चिन्न होगा जो बिभक्ती के रूप में यहां पे होगा तो कुछ बिला करके आठ प्रकार के there are eight type of case आठ प्रकार के ये कारक होते हैं इनका हम detail में जानेंगे इसको बिष्तार में जानेंगे कि करताकारक किसे कहते हैं और उदारन के माध्यम से भी पढ़ेंगे पहला है करताकारक करताकारक संग्या या सरवनाम के जिस रूप स्वरी करताकारक पहला प्रकार संग्या या सर्वनाम के जिस रूप से क्रिया करने वाले का बोध हो उसे करता का रहा होता है जिस रूप से क्रिया करने वाले का बोध हो यानि काम का होना पायज है वहां पे बोध हो उसे करता का रहा होता है जैसे ने जैसे राधा ने राधा ने सितार बजाया राधा ने सितार बजाया ये राधा काम करने का काम कर रही है रूप से क्रिया करने वाले का बोध हो क्रिया करने वाले काम करने वाले को ये राधा ने राधा क्या है करता का रहा है करता है राधा तो ने आ गया तो राधा कोई काम कर रही है तो सितार बजाया किसने सितार बजाया राधा ने तो राधा करता है और ने क्या है बिभक्ती है जो ये बिभक्ती मैंने बताया यहां करता राधा ने करता कारक है यहां पर अगर कोई कुल देखेंगे, तूसरा है karmakarag, जीसा अभी आख़े थे, जिस संग्या या सर्वनाम, पर क्रिया का प्रभाव पकड़े, यायन क्रिया का प्रभाव संग्या या सदुनाम के उपर पड़े उसे कर्मकार कहते हैं इसका जो बिवक्ति का चिन्न होता है वो को होता है यह समय नहीं अभी उपर बताया पेज नुमर 27 में उतारण के लिए देखते हैं मा बच्चे को सुलाती है मा बच्चे को सुलाती है दिखिए यहां पर संग्या या सदुनाम पर क्रिया का प्रभाव पड़दा है किसको सुलाती है बच्चों को बच्चे को सुलाती है ठीक है तो इस प्रकार ये आपका दूसरा प्रकार रहा कर्मकार कई बार कोचिन का प्रयोग नहीं भी होता है जै मोहन ने गिलास तोड दिया किसने गिलास तोड दिया मोहन ने तो ये थैं यह अपवाद है नमबर थिर देखते हैं करण कारका करता द्वारा जिस वस्तु से कोई क्रिया करने में सहायता ली जाती है करता द्वारा जिस सवस्तु से कोई क्लिया करने में सहायता ली जाती है उसे करण कारक को कहते है इसका चिन से या की द्वारा होता है उतारण से बस्ट हो जाएगा कि वो डंडे से गधे को पीटता है किससे पीटता है डंडे से तो ये से क्या है करण कारक है डंडा पीठने का क्या है कारण तो यह से हो गया अब इसी प्रकार आप कई उदारण बना सकते हैं अपने से अगले नंबर में चलते हैं नंबर फोर संप्रदान कारक संप्रदान कारक जिसके लिए कोई क्रिया की जाती हो उसे संप्रदान कार कहते है इसका चिन को या के लिए है जैसे मरीज के लिए दवा लाओ जिसके लिए कोई करता के लिए जैसे कोई काम किया जाता हो करता के लिए किया जाता हो तो मरीज क्या है यहां पे करता है मरीज के लिए दवा लाओ तो यहां पे के लिए क्या हो गया आपका संप्रदान कारक इसी प्रकार बच्चों को आइस क्रीम दे दो बच्चों को बच्चों को दे दो बच्च क्या है करता है तो यह हो गया आपका संप्रदान कारक इन वाकियों में देने का काम मरीज वो बच्चों के लिए हुआ है अता यहां मरीज के लिए वो बच्चों को संप्रदान कारक मतलब कहेंगे कहते हैं अगला हम बढ़ते हैं अपाधान अभी संप्रदान था अभी अपाधा सब्द के जिस रूप से किसी वस्तु से अलग होने का बोद यहाँ पर अलग हो गया वहाँ पर अपादानकारक होगा इसमें इसका चिन से है इसका चिन से है जैसे सिपाही थो घोडे से गिर पड़ा यहाँ घोडे होना चाहिए था सिपाही घोडे से गिर पड़ा सिपाही कहा से गिर कर इलग हो रहा है इसलिए गोड़ा अपादान कारक होगा ётся और और अजड़ा क्या हो गोड़ा ४रण को योड़ा से सिपाही अलग हो जा रहा है संग्या या सर्वनाम के जिस रूप से जिस रूप से उसका किसी दूसरे वस्त से संबंध का पता चले उसे संबंद कारकते हैं मनोज का भाई मनोज और भाई मनोज और उसके भाई में कोई संबंद है भाई का संबंद है तो यह संबंद कारक है यहां मनोज अधा भाई संग्या है मनोज भी और भाई भी और भाई से मनोज का संबंद दिखाया गया है इसलिए भाई का संबंद मनोश से है, इसलिए मनोश का संबंद कारक है, मनोश का संबंद कारक होगा, बढ़ रहे हैं नमबर सेबन, इसके बाद नमबर एट है, अधिकरण कारक, अधिकरण कारक क्या करा है, सब्ध के जिस रूप से क्रिया का आधार ग्यात होता है, सब्ध के इसका चिन पे या पन्मे या पर होता है जैसे गुलाब का पौधा गमले में है चीळिया डाल पर बैठी है। तो डाल पर बैठिए तो पर गमले का अधार क्या है गुलाब का अधार क्या है गमला तो गमला के अंदर पाउधा है तो यह आधार इसलिए इसे अधिकरण कारक कहते हैं और नेक्स्ट पेज में पेज नंबर 29 पे लास्ट इसका प्रकार है उसको भी देख लेते हैं खतम हो जाएगा यहां सेवन का बचा हुआ यहां गुलाब का पौदा गमले में होने का कारण तब बैठने की क्रिया डाल पर होने के कारण गमले में तथा डाल पर अधिकरण कारक है जैसे मैंने भी बताया गमले में और डाल पर यह दुनों अधिकरण कारक दरसाते हैं लास्ट म इसे कहते हैं नहीं है तो यह सारी चीजे होती है इससे होता है इसका चिन है अरे ओ जैसे कोई गिर रहा है अरे गिर जाओगे ऐसे नहीं होता है यह सब हे इस्वर रच्छा करो हे इस्वर को पुकारा जा रहा है यहां इस्वर को हे संबोधन सबसे पुकारा जा रहा है इसलिए इस्वर संबोधन कारक है यहां पर क्रिया से संबंद न होने का संबोधन कारक वास्तों में कारक नहीं है यहां पर कुछ यह पवाद जैसा है लेकिन ये संब्धन कारग भी होता है आई ये पार्ट को दो रहा है ये पार्ट से ही संबंदित होता है कारग वाकिके सब्दों में परस पर सम्द बताने का कारे करते हैं दूसरा है कारग चिन्नों को विभक्ति चिन्न या परसर्ग कहा जाता है कभी-कभी देखें विवक्ति चिन को परसरग भी कहते हैं तो इन दोनों का नाम जानते रही है विवक्ति चिन या परसरग, एक ही होते हैं कारक आठपटार के होते हैं आठ़ों के नाम हमने बताया भी और उसका डीटेल मैंने पढ़ा भी दिया तो यहां पर यह chapter समात होता है आप लोग इसको अच्छे से पढ़ लीजेगा मैं next video में या तो नहीं तो मैं इसका image करके भेज़ दूँगा success का मैंने कहा इसको कई बार पढ़ना है क्योंकि करता यह जो कारक chapter है बहुत ही important है यह आपके साथ चलता रहेगा class 10 तक तो इसको बहुत ही ध्यान से पढ़ेंगे और कई बार पढ़ेंगे प्रयास करेंगे घर पर ओके ठीक है